मायरा फाशन, स्वामी कॉंप्लेक्स, अन्वेगा मौल, अजमेर ग्रीन हाउस, गैसों के बढ़ते उत्सरजन ने, जहां परियावरण को भारी नुकसान पहुचाया है, वहीं खेती और किसान के समक्ष चुनवतियां खड़ी हुई है जलवायू परिवर्तन से जीव जन्तों का वेवार बदल रहा है पाकिस्तान सीमा से सटे, राजस्तान के बाड़मेर, जैसलमेर, श्रीगंगा नगर और जालोर जिले में तेश सर्दी के मौसम में भी टिडियों के परकोप को जलवायू परिवर्तन का ही कारण माना जा रहा है इसी के साथ रविवार को जैपूर में अपना संस्थान एमम बियानी ग्रूप अफ कॉलेजिस के संयुक्त तत्वाधान में पर्यावरन प्रहरी सम्मान समहरों का योजन किया गया इस कारेकरम का मुख्य उद्देश या राजस्थान में जलवायू परिवर्तन और हरित राजस्थान पर काम कर रहे लोगों को सम्मान देना था कारेकरम में केंद्रिय जल शक्ती मंत्री गजेंदर सिंग शेखावत ने अजमेर के 13 व्यक्तियों को सम्मानित किया जिसमें उन्हें प्रशस्ति पत्र, सम्मान पत्र और शील्ड दी गई। एडिशनल स्पी प्रिती चौधरी को हाडारानी पाटालियन में 11,000 नीम के पेड़ लगाने हे तू विश्वास पारिक को योग के माध्यम से परियावन रक्षार्त नेर्मल गंगवाल को नारिली स्थित तीदक्षेतर में वरिक्षा रोपन हे तू विकास सक्सेना को जोहार लाल नहरूच के साल्या में वरिक्षा रोपन हे तू रंगमंच के द्वारा प्रक्रती हित में काम करने वाले विश्णु अवतार भारगव जी को पूनम बांडे को सायत्य हेतू शलप टंडन को भू एम जल संडक्षन उनके नवाचार पर योग हेतू उस्त्रिष्टी भारगव को वन्ने जीव एमं सापो को पकड़ने के शेत्र में और ललित खत्री को एको फ्रेंडली वेडिंग हेतू गजेंदर सिंग शेखावतदार समानित किया गया कारिकरम में राजस्तान के समस्त जिलो से 130 परतिभागियों को इस पुरस्कार हेतू चुना गया था अगर आप ये वीडियो फेस्बुक पर देख रहे हैं तो एम्टी टीवी इंडिया के पेज को फॉलो करें और अगर ये वीडियो यूट्यूब पर देख रहे हैं तो वहाँ सब्सक्राइब करें वीडियो जनरलिस्ट राजवीर सिंग के साथ मैं ललित खतरी